श्री नाज्जी गुरुजी को अलग आदेश, मा भगवती को अलग आदेश, रांची वाले भहिरब बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश आदेश समसान वासनी साधना, क्या होता समसान वासनी साधना, समसान वासनी से हम लोग समझते हैं माकाली, भैरव जैसे शिव और पारवती ने जब बात किया तो बहुत तरीके का तंत्र उससे निकला, बहुत सारे तंत्र की जानकारी जैसे प्रतंगरा तंत्र की जानकारी, उनके शक्ति का बोध कराया महादेव जी ने वारतलाव के दौरान में उसी तरीके से जब भेरव जी और भेरवी जी बैठ के बात कर रहे थे तो उसमें भी भेरव जी ने भेरवी जी को बहुत सारी साधनायों के बारे मैं बताया जिसमें उनका अपना साधना भी सम्मिलित था तो उसमें सुन्दरी साधना जिसे भूशन सुन्दरी साधना भैरवी जी ने बोला कि आप मुझे कुछ ऐसी साधना है तो जो सरल हो तो भैरव जी ने बोला कि ऐसी कोई साधना होती नहीं है जो सरल साधना होती नहीं है लेकिन फिर भी उन्होंने बोला कि जन कल्यान के लिए मैं आपको कुछ ऐसी साधना ही बता रहा हूं जो कि आम लोग भी कर पाएंगे तो उसमें ही उन्होंने कुल सुंदरी साधना दी मदू सुंदरी साधना दी है ना नटी साधना दी और उसी में एक बला अबला साधना थी उसी म साधना हुआ सम्शान वासनी साधना सम्शान वासनी साधना जो है यह उग्र है लेकिन आप हम हमारे जैसे साधक ग्रेहस भी अगर सम्शान जा सकते हैं तो वो कर सकते हैं इसमें सम्शान वासनी का प्रतक्षिकरन होता है और साथ में बहुत सारे बहुत सारी तांत्रिक शक्तियां आप में समाहित होती हैं अगर आप समसान वासनी साधना करोगे तो तो समसान वासनी साधना करते कैसे हैं? समसान वासनी साधना 21 दिन तक रात में आप असमशान जाएंगे असमशान जाने का समय ग्यारा बज़े के बाद होना चाहिए ग्यारा बज़े पहुंचिए उसके बाद जो मैं मंत्र आपको बताऊंगा उसका आप 8000 जाप कीजिएगा 21 रातों तर ठीक है और जिस दिन आपका 21 रात खतम हो जाएगा उस दिन आपको एक 8000 बार आहुती देन लकड़ी के टुकड़े में आप दही घी और शहत मिश्रित करनेंगे इसके बाद इस मंत्र से आप जो है माभगवती का सम्शान वासनी का आप हवन करेंगे इस पूरे क्रिया का सबसे जो उत्तम आउट फॉल आउट है वो यह है कि आपको इसमें प्रतक्षिकरन होता है इसके बाद अब जब भी सम्शान वासनी से काम ले किसी क्रिया को आप करें तो उनको मचली मांस बली और कारण जरूर दें ठीक है अभी मंत्र सुनिया मंत्र क्या सम्शान वासनी का मंत्र है ओम रिम हुम हुम ओम रिम फटफट सर्व भूतनी नाम भगवती वच्रधारस्या समय मनुपालय हना हना वदवद आक्रम आक्रम हो हो रात्रव सम्शान वासनी आगच्च शीक्रम हुम पठ इस मंत्र को 8000 जाप आपको रोज करना है करने में आपको मान के चलिए कि लगबग पूरा अगर आप जित्ती जंदी वैटे 11 से बैठेंगे तो आपको चार बज जाएगा लेकिन कोशिश करिएगा कि सूर्य आस्त से पहले आप इस साधना को कर लो मंत्र हैं फिर बोल रहा हूं रिम हुम हुम ओम रिम फटफट सर् भूतिनी नाम भगवती वच्रत हरस्य समय मनुपालय हन हन वद वद आक्रम आक्रम भोगो रात्रव समसान वासनी आगच्च शीक्रम हुम फट स्वाहा हुम फट के बाद जो स्वाहा है वो सिर्फ आप तब लगाएंगे जब आप इसका हवन करेंगे इसके लाबा यह आप आपको फोल करने जोब नहीं है फ्न दर यह पहला मैं आपको रहसे बता रहा हूँ मैं आपको हर तरीके का मतल्डर का उपयोगी होगा, देखो, फिर मैं एक बाद बोल रहा हूं, साधना करो, लेकिन साधना कोई mechanical work नहीं है, कि मैंने switch दावा तो light on हो जाएगा, साधना तीनों स्तर पर करना, अपने मांसिक रूप में साधना, सारीरिक रूप में साधना, और spiritual लेवल पर साधना, जब आप साध जब देखना कि उस साधना का असर आपके मन पर कितना हो रहा है, उस साधना का असर आपके शरीर पर कितना हो रहा है, और उस साधना का असर आपके आध्यात्म में कितना हो रहा है, आपकी शक्तियां बढ़ रही हैं, कि घट रही हैं, यह हमेशा अनुमान लगाते रहना, जिस साधना में तीनों में से कुछ भी घटता दिखे, उस साधना को बीच में छोड़ करके और बली-वली देके उसको वही रोग देना चाहिए. आज के लिए इतना ही बेसिक साधना, बंदन, बंदन, मंत्र, भहरव मंत्र अगर सीखना है, भहरव जी का पूजा कैसे करें, यह सारे विद्यायन सीखनी है, तो मेरा एक paid WhatsApp ग्रूप है, उसमें आप जुड़ सकते हैं, इसके अलावा अगर भूत ब्रेतों में इंट्रेस्ट उसमें आप उसे appointment ले सकते हैं, डारेक्ट बात करने के लिए आप लोग call me for app डाउनलोड करिए, उसमें रूत रनाज सर्च कीजिए और फिर आप मुझे डारेक्ट कॉल कर सकते हैं, इसके अलावा मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, और बेल आइकॉन दब आज के लिए तने ही आप सबी को आदेश आदेश, अलाख आदेश